आज के टाइम में हर एक बैंक अपना Zero Balance account लॉन्च कर रही है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की बैंक हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर की बैंक हो। ऐसे में कंफ्यूजन तब खड़ा होता है कि आखिर कौन सा बैंक आपके लिए बेस्ट हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे Zero Balance account में यहाँ पे बहुत ज़्यादा चार्जेज होता है, जो कि आप बिना समझे अकाउंट खोल लेते हैं और आपको ये अकाउंट खोलने के बाद पता लग पाता है। आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया के पांच ऐसे बेस्ट Zero Balance account के बारे में, जो कि आप घर बैठे पांच मिनट के अंदर खोल सकते हैं और ये पांचों Zero Balance account आपके लिए एक बेस्ट अकाउंट हो सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस video को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट में मैं आपको पांच ऐसे बैंक्स बताने वाला हूं। तो शुरुआत करते हैं अपने लिस्ट के नंबर वन बैंक अकाउंट से। इस लिस्ट में मैंने नंबर वन पे जो बैंक रखा है वो है कोटक महिंद्रा बैंक की Kotak eight one one zero balance account को। बात करें अगर हम Kotak Mahindra zero balance account के बारे में, दोस्तों एक ऐसा बैंक अकाउंट है जहां पे आप घर बैठे पांच मिनट के अंदर अपना एक Zero Balance account खोल सकते हैं और अभी के टाइम में ये सबसे डिमांडेबल Zero Balance account है, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी फैसिलिटीज मिल जाती है जो कि आपको एक सेविंग अकाउंट में देखने को मिलती है। यहाँ पे दोस्तों आपको Zero Balance account मिलता है और इवन आपको यहाँ पे क्रेडिट कार्ड की भी फैसिलिटी मिलती है। बात करें अगर अकाउंट की बेनिफिट्स के बारे में, तो यहाँ पे आपको अप टू फोर परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलता है। इसमें दोस्तों आपको फ्री वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है जो कि लाइफ टाइम फ्री रहता है और इसमें आपको एक life time free credit card भी मिल जाता है। यहाँ पे आप फ्री डिजिटल ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं like N E F T, I M P S, U P I. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग सारी फैसिलिटीज मिल जाती है। देखिए जो फैसिलिटीज है इसके बेसिस पे आप अपना यूपीआई ऐप जैसे कि फोन पे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम इस अकाउंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको डिजिटली वो सारी बेनिफिट्स मिलती है। लेकिन दोस्तों अगर आपको चेकबुक वगैरह लेना होता है और आपको अगर एटीएम कार्ड लेना होता है तो उसके लिए यहाँ पे आपको पैसे पे करने होते हैं, क्योंकि एटीएम कार्ड का जो चार्जेस रखा गया है वो 199 प्लस जीएसटी रखा गया है। और यहाँ पे चेकबुक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है 15 पेजेस का। तो यहाँ पे अगर आपको फिजिकल एटीएम कार्ड चाहिए तो आपको इसके लिए पैसे देने होते हैं, बाकी सब कुछ फ्री होता है। अगर आपको अकाउंट खुलवाना है तो कोटक आपके लिए एक बेस्ट सेविंग अकाउंट हो सकता है। तो यहाँ पे हमने आपको कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में कंप्लीट जो बेनिफिट्स है वो बता दिया। देखिए ये बहुत ही अच्छा अकाउंट है और पर्सनली इस अकाउंट को मैं यूज करता हूँ। अगर यहाँ पे आपको अपना अकाउंट ओपन करना है तो आप पैन कार्ड और आधार कार्ड के माध्यम से पाँच मिनट के अंदर इस बैंक में अपना एक खाता खोल सकते हैं। इस बैंक में आपको कैसे अकाउंट खोलना है video हमने ऑलरेडी बना दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। आप डायरेक्टली क्लिक करके आप हमारी इस video को देख सकते हैं और कोटक महिंद्रा बैंक में पाँच मिनट के अंदर अपना एक Zero Balance saving account खोल सकते हैं। अब शुरुआत करते हैं अपने लिस्ट की दूसरी सेविंग अकाउंट के बारे में, जो कि आपके लिए एक best zero balance saving account हो सकती है, जो कि है दोस्तों Bank Of Baroda की सिल्वर सेविंग अकाउंट। अगर दोस्तों हम Bank Of Baroda के Zero Balance saving account के बारे में बात करें तो ये भी account completely zero balance account है और आप इसे डिजिटली अपने मोबाइल के माध्यम से खोल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको बीओबी वर्ल्ड एप्लीकेशन से ये अकाउंट खोला जाएगा। अकाउंट खोलने का प्रोसेस हमने ऑलरेडी बताया है। सबसे पहले इस अकाउंट की बेनिफिट्स क्या है वो हम बात कर लेते हैं। देखिए इसमें आपको फोर स्टेप में आप खोल सकते हैं बिना बैंक जाए। इसमें आपको बैंक बैंक जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसमें आपको वीडियो केवाईसी की फैसिलिटीज मिलती है।
Zero balance account तो यहाँ पे आपको दो तीन ऐसे अकाउंट्स मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे जो सबसे बेस्ट अकाउंट है वो है बी थ्री सिल्वर अकाउंट। दोस्तों अगर इस अकाउंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप अपना डिजिटल अकाउंट खोल सकते हैं और इस अकाउंट को 18 प्लस जिनका एज है वो खोल सकते हैं। कोई भी इस अकाउंट में हिडन कॉस्ट नहीं है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इस अकाउंट में आपको वर्चुअल कार्ड का भी फैसिलिटीज मिलती है। अगर आप एवरेज बैलेंस देखें तो बिल्कुल नील है, यहाँ पे आपको कोई पैसे वगैरह मेंटेन नहीं करना है। इस अकाउंट से आप अपना इंस्टेंट मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग का भी यूज कर सकते हैं। इसमें आपको वीजा क्लासिक कार्ड मिलता है जिसको आप कहीं पे भी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। इसमें आपको वर्चुअल कार्ड मिलता है, सेम यहाँ पे Kotak Bank जैसा। और अगर आप इसको फिजिकल लेना चाहते हैं तो फिजिकल के लिए आपको ऑर्डर करना पड़ता है या बाय डिफॉल्ट कभी-कभी आ भी जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों डेबिट कार्ड का 150 के आसपास इसका चार्जेस है, तो वहाँ पे आप पे करते हैं तो यहाँ पे आपको वीजा क्लासिक कार्ड मिलता है। आप इस अकाउंट से यूपीआई बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, लाइक फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम। और यहाँ पे आपको फ्री IMPS, NEFT, RTGS सारी फैसिलिटीज इस अकाउंट में देखने को मिल जाती है। अब इतने सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं तो कुछ रिस्ट्रिक्शन भी आपको इस अकाउंट में देखने को मिलती है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपको कोई चेकबुक नहीं दिया जाता है और सेकंड यहाँ पे आप ब्रांच से कोई फैसिलिटीज नहीं ले सकते हैं। जो भी आपको करना होता है वो आपको ऑनलाइन ही करना होगा, ब्रांच से यहाँ पे आपको कोई सपोर्ट नहीं मिल पाता है। तो इसमें आपको चेकबुक प्लस पासबुक नहीं मिल पाता है, बाकी आपको सारी फैसिलिटीज यहाँ पे देखने को मिल जाती है। दोस्तों अगर हम Bank Of Baroda के इस अकाउंट के बारे में बात करें तो यहाँ पे जिनका भी एज 18 प्लस है वो बहुत ही आसानी से इस खाते को खोल सकते हैं। इसके लिए आपके पास आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। Bank Of Baroda में आप कैसे अपना अकाउंट ओपन कर पाएंगे, वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली यहां से आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने लिस्ट की तीसरी बैंक अकाउंट के बारे में, जो कि इंडिया की सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर की बैंक है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI बैंक के बारे में। SBI zero balance account के बारे में दोस्तों बात करें तो एक ऐसा अकाउंट है जो कि आपको फुल केवाईसी आप घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी सारे अगर आप जीरो बैलेंस किसी भी बैंक में अकाउंट खुलवाते हो तो उसमें कोई लिमिटेशन और रिस्ट्रिक्शन रहता है, लेकिन ये एक ऐसा अकाउंट है जिसमें आपको जितना मन चाहे उतना ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। कोई भी रिस्ट्रिक्शन आपको इस सेविंग अकाउंट के अंदर देखने को नहीं मिलता है। इसे आप इजीली योनो के थ्रू ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे बहुत ही आसानी से आप अपना खाता खोल सकते हैं।
बात करें अगर इस अकाउंट के बारे में तो यहाँ पे पेपरलेस आपका अकाउंट ओपन होगा और यहाँ पे आपको रुपए का डेबिट कार्ड मिलता है। इसमें भी दोस्तों आपको चेकबुक की फैसिलिटीज़ नहीं मिलता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पे पासबुक आप बाय ब्रांच से कलेक्ट कर सकते हैं। ये जो अकाउंट है इसमें आपको internet banking, mobile banking at instant ही मिल जाता है। इससे आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से चला सकते हो। अगर दोस्तों हम चार्जेस के बारे में बात करें तो इस अकाउंट की जो चार्जेस है, डेबिट कार्ड की चार्जेस के बारे में बात करें तो 150 इसका चार्जेस लिया जाता है, जो इसमें आपको रुपए का डेबिट कार्ड मिलता है।
और आप इसके डेबिट कार्ड से पच्चीस हज़ार रुपये तक बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। इसमें आपको वो सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है जो कि आपको एक सेविंग अकाउंट में मिलता है और आप बहुत ही आसानी से पाँच मिनट के अंदर इसमें आप अपना खाता खोल सकते हैं।
दोस्तों अगर हम एसबीआई बैंक के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड के माध्यम से बहुत ही आसानी से खाता खोल सकते हैं। एसबीआई की जो एज क्राइटेरिया है वो 18 प्लस होना चाहिए। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है कि कैसे यहाँ पे आप अपना खाता खोल सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप डायरेक्टली क्लिक करके आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। अब बात करते हैं अपने लिस्ट की चौथी बैंक अकाउंट के बारे में, जो कि एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है, जो कि है दोस्तों इक्विटास बैंक की तरफ से आने वाला इक्विटास सेल्फी सेविंग अकाउंट।
दोस्तों अगर हम बात करें इक्विटास बैंक के बारे में तो यहाँ पे आपको एक सेल्फी अकाउंट की फैसिलिटी मिल जाता है, जिसको आप पाँच मिनट में अपने मोबाइल के साथ वीडियो केवाईसी के माध्यम से खोल सकते हैं। इक्विटास बैंक के बेनिफिट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे अगर आप पाँच लाख या उससे अबव पैसे रखते हैं तो आपको यहाँ पे सेवन परसेंट का यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, जो कि आपको कोई बैंक सेविंग अकाउंट के ऊपर इतना इंटरेस्ट रेट नहीं देती है। एक Zero Balance Account है और इसमें आपको सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है, जैसे कि इसमें आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड के साथ साथ आपको फिजिकल एटीएम कार्ड दोनों मिल जाता है। इस अकाउंट में आपको चेकबुक की भी फैसिलिटी मिलती है, इवन आप पासबुक भी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई पैसे वगैरह मेंटेन रखने की ज़रूरत नहीं है। जीरो बैलेंस से आपका खाता खुलेगा, इंस्टेंट ही आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड आपको मिल जाएगा। इस अकाउंट से आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। अकाउंट के अगर हम चार्जेस के बारे में बात करें तो कोई भी चार्जेस यहाँ पे नहीं लगती है। बेसिक जो चार्जेस होता है वो आपके डेबिट कार्ड की होती है, अप्रॉक्स वन फिफ्टी रुपीज़ आपसे फिजिकल डेबिट कार्ड का यहाँ पे लिया जाता है। ये जो अकाउंट है ये बहुत ही अच्छा अकाउंट है, जिसे आप घर बैठे बहुत ही आसानी से खोल सकते हो। दोस्तों अगर हम इक्विटास बैंक के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से अपना खाता खोल सकते हो। जस्ट आप अपनी पैन कार्ड और आधार कार्ड के माध्यम से अपने मोबाइल से पाँच मिनट के अंदर यहाँ पे खाता खोल सकते हो। अकाउंट कैसे खोलना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप क्लिक करके डायरेक्टली अपने इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने आपको चार ऐसे अकाउंट्स बताए हैं। अब बात करते हैं अपने लिस्ट की पांचवी अकाउंट्स के बारे में, जो कि पर्सनली मेरा फेवरेट है और यहाँ पे मेरा अकाउंट है, जो कि दोस्तों आज के टाइम में बहुत ही फेमस ये बैंक हो चुका है, जो कि है दोस्तों Au small finance bank. बात करें अगर हम Au small finance bank के बारे में तो इस बैंक में भी आप अपना एक Zero Balance Account खुलवा सकते हैं और ये भी बैंक एक बेस्ट बैंक हो सकता है Zero Balance Account को लेके। Au small finance bank की अगर हम फैसिलिटीज़ की बात करें तो यहाँ पे आपको अप टू 7.25% पर एनम के हिसाब से मंथली इंटरेस्ट पे आउट मिलती है। और इस अकाउंट में दोस्तों आपको वो सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है, जैसे कि इसमें आपको एटीएम कार्ड की सुविधा, चेकबुक की सुविधा, पासबुक की सुविधा और सबसे बड़ी बात यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर आप अपना खाता खोल सकते हैं। इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जो फिजिकल एटीएम कार्ड होगा उसके लिए आपको अप्रॉक्स वन फिफ्टी रुपीज़ पे करना होगा। चेकबुक में दोस्तों अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी लीव्स का चेकबुक एक साल के अंदर बिल्कुल फ्री मिलता है। अगर आपको एडिशनल चेकबुक चाहिए इसके लिए आपको यहाँ पे पैसे पे करने होंगे, जिसका चार्जेस यहाँ पे फाइव रुपीज़ पर लीव्स के हिसाब से आपको चेकबुक के लिए देना होगा। इसमें आप अपना मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग सारी फैसिलिटीज़ अवेल कर सकते हैं।
ये एक बहुत ही अच्छा Zero Balance Account है जहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड की भी फैसिलिटीज़ मिल जाती है। अगर आप अपने अकाउंट को अच्छे से मैनेज करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत ही आसानी से क्रेडिट कार्ड भी मिल सकता है। इस अकाउंट से आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। और यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा बैंक है जहाँ पे आप अपना एक जीरो बैलेंस के साथ saving account AU small finance bank के अंदर खुलवा सकते हैं। Au Small Finance Bank के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप अपना अकाउंट पाँच मिनट के अंदर खोल सकते हैं और यहाँ पे अपना वीडियो केवाईसी भी कर सकते हैं, तो कहीं जाने की झंझट नहीं है। एयू बैंक में अकाउंट खोलने के लिए आपका एज अठारह होना चाहिए, आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। अगर आपको एयू बैंक में अपना खाता खोलना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक है, डायरेक्टली आप लिंक पे क्लिक करके हमारी वीडियोस देख सकते हैं और डायरेक्टली आप अपना अकाउंट भी यहां से ओपन कर सकते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में हमने आपको पांच ऐसे अकाउंट्स बताए हैं जो कि आपके लिए बेस्ट हो सकता है। कमेंट में जरूर बताइएगा कि इन पांचों बैंकों में आपका किस बैंक में अकाउंट है और आप किस बैंक में अपना अकाउंट खोलना चाहते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारा ये एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो आप चैनल सब्सक्राइब करके आप हमारे फैमिली के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.